यस, तो आज का हमारा टॉपिक है उपसर्ग, व्याकरण का टॉपिक उपसर्ग। अब उपसर्ग क्या है? उपसर्ग दो शब्दों के मेल से बना है, उप प्लस सर्ग। इंग्लिश में इसको कहते हैं प्रीफिक्स। प्री पहले, उपसर्ग का जैसे मतलब होता है उप का पहले या पास बिठाना, और फिक्स का मतलब है वहाँ पे फिक्स कर देना। कुछ शब्दों को हम किसी मूल शब्द के पहले लगाते हैं और ये शब्द ऐसे नहीं होते कि ये प्रॉपर शब्द होते हैं, ये सिर्फ शब्दों के अंश होते हैं। तो उपसर्ग जैसे अब यहाँ पे देखो, ये हार है, हार मूल शब्द है, हिंदी का शब्द है आर, हार। अब इस हार से पहले हमने उप जोड़ दिया तो ये बन गया उप प्लस हार और ये बन गया उपहार। हमारे पास एक नया शब्द आ गया उपहार, और ये मूल शब्द के पहले हमने क्या लगाया है, उपसर्ग लगाया है, और इसके अर्थ में भारी परिवर्तन आ गया। तो उपसर्ग, सेकंड एग्जांपल भी देख लो एक बार। वर्ड है हमारे पास खिला, खिला के पहले हमने लगाया अध, और अध प्लस खिला, अध खिला। एक नया वर्ड आ गया है हमारे पास अध खिला। तो उपसर्ग वो शब्द होते हैं जो, अब हम देखो कि इसकी डेफिनेशन अगर हमने देखनी है पहले, ऐसे शब्दांश सिर्फ शब्दों के अंश होंगे जो किसी शब्द से पहले जुड़कर शब्द के अर्थ में परिवर्तन या विशेषता ला देते हैं। जो किसी ऐसे शब्दांश जो किसी शब्द से पहले लगकर, ध्यान से देखो, ये यश शब्द है, इससे पहले शब्दांश लग गया अप, तो ये क्या बन गया, अप प्लस यश, अपयश। इसमें उपसर्ग है अप, और एक नया शब्द जब हमने अप को यश के साथ लगाया तो ये बन गया अप प्लस यश। उपसर्ग हमेशा शब्द से पहले लगेंगे। अपमान, अप प्लस मान, अपकीर्ति, इसमें अप उपसर्ग लग गया तो एक अप शब्द से ही हमने बहुत सारे शब्दों को बना लिया है। अप शब्द, अगेन इसमें अप उपसर्ग है, शब्द मूल शब्द है। आपने याद रखना है, मूल शब्द वो शब्द जिसके साथ हमें उपसर्ग लगाना होता है, और मूल शब्द जो है ये इसका प्रॉपर मीनिंग भी निकलना चाहिए, मूल शब्द का प्रॉपर मीनिंग भी होना चाहिए।
एक सेकंड उपसर्ग है हमारे पास उप। उप प्लस चार, उपचार। उप प्लस वन, उपवन। उप प्लस देश, उपदेश। उप प्लस ग्रह, उपग्रह। तो इस तरह से उप उपसर्ग है और ये मूल शब्द के साथ मिल गया और इसने इस अर्थ में परिवर्तन ला दिया या विशेषता ला दी। तो इसकी डेफिनेशन हमें क्लियर हो गई। ऐसे शब्दांश जो किसी शब्द से पूर्व पहले लगते हैं, उसके साथ मिल जाते हैं और उसमें एक विशेषता या जो शब्द है उसके अर्थ को बिल्कुल बदल देते हैं। हिंदी भाषा में पाँच प्रकार के उपसर्ग होते हैं, संस्कृत के, हिंदी के, उर्दू के और संस्कृत के अव्यय और एक अंग्रेज़ी के। तो संस्कृत के उपसर्ग हमने पीटी वन के सिलेबस में कर लिए थे, आज हम करेंगे हिंदी के उपसर्ग। हिंदी के उपसर्ग इसीलिए इनको कहा जाता है क्योंकि जो ये वर्ड्स हमारे पास उपसर्ग लगाने के बाद आते हैं, ये हिंदी के, हिंदी भाषा के शब्द होते हैं, इसीलिए इसको हिंदी के उपसर्ग कहा है। उपसर्ग सबके सेम हो सकते हैं, यही उपसर्ग संस्कृत में भी लग सकते हैं, लेकिन जो प्रॉपर वर्ड हमारे पास आता है संस्कृत के उपसर्ग में संस्कृत भाषा वाला आएगा और हिंदी के उपसर्ग में हिंदी भाषा वाला। जैसे अ, अ का मतलब होता है नहीं, जब किसी वर्ड के साथ अ लग जाता है तो ये वर्ड अ लगना का मतलब है कि जो ये ज्ञान है ये नहीं है, छूत नहीं। अ प्लस ज्ञान अज्ञान, अ प्लस छूत अछूत, अ प्लस सफल असफल, अचूक, अटल, अधर्म, इन सभी में अ उपसर्ग लगा है। दूसरा उपसर्ग है अध, अध का मतलब आधा, अधमरा, अधपका, अधखिला, अध कचरा। अन, अन का मतलब नहीं, अनपढ़, अनहोनी, अनकही, अनचाहा, अनसुना। जब हम प्रयोग करेंगे उपसर्ग का तो हमने जब अपनी नोटबुक्स में लिखना है बेटा तो इसको प्लस करके लिखो। जब हम प्लस करके लिखते हैं तो हमें बिल्कुल क्लियर हो जाता है कि कौन सा उपसर्ग है और कौन सा मूल शब्द है। जैसे अगर हम यहाँ पे लिखेंगे कु, कु पात्र, तो इसमें पहले हम लिखेंगे, पहले हम उपसर्ग लिखेंगे, कु उपसर्ग लग गया। अब इसमें हमने प्लस कर दिया। आपने जब भी उपसर्ग क्वेश्चन करना है बिल्कुल ऐसे करना है, प्लस लगाना है, कु प्लस। अब हिंदी का वर्ड कौन सा इसमें आ गया है?
पात्र, ये अब जब हमने इन दोनों को मिला दिया तो ये क्या बन गया? जैसे हम मैच करते हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही करना है ये भी। तो ये हमारे पास प्रॉपर वर्ड आ जाएगा। जब हम इसके साथ उपसर्ग लगा देंगे तो ये एक साथ हमने इस वर्ड को लिखना है कुपात्र। ये एक ही लाइन लगानी है और ये कुपात्र। सभी शब्दों को हम आपने ऐसे ही करना है। अगर सेकंड हम देखें तो नी नी प्लस डर, निकम्मा, निस्वार्थ, निपट, निहत्था, निशांत, सब में नी उपसर्ग लगा है। बिन, अगर हम बिन देखें, बिन बात, बिन मांगा, बिन ब्याहा, बिन पानी, बिन चाहा, इस सभी में बिन उपसर्ग लगा है। वी, विज्ञान, विशेष, विख्यात, विरोध, विग्रह। अप, अपमान, अपकीर्ति, अपशब्द, अपहरण, अपयश। स स का मतलब इंक्लूड करना है हमने उसमें। जैसे अ में से हमने निकाल दिया था ना, तो स का मतलब है इंक्लूड करना है इसमें। स परिवार, परिवार के साथ। सफल, सधर्म, सपाट, सकुशल। निर, निराशा, निर, निर्विकार, निर्वाचन, निर्गुण, निर्जीव। अब इसमें निर उपसर्ग लगा है। अब निर प्लस आशा, निराशा, निर प्लस विकार, निर प्लस वाचन, निर प्लस गुण, निर प्लस जीव। तो इस प्रकार से ये हिंदी के उपसर्ग हैं। अगर आपके पास पुरानी वाली वीडियो है, किसी के पास उपसर्ग वाली, तो वो उसको, उसकी भी हेल्प ले सकता है। अब नेक्स्ट टॉपिक है प्रत्यय। प्रत्यय सिफिक्स बिल्कुल उपसर्ग की तरह ही है, यहाँ पर भी हम शब्दांशों को ही लगाते हैं, लेकिन उपसर्ग में हम शब्द से पहले लगाते थे, प्रत्यय में हम जो मूल शब्द के बाद लगाएँगे शब्दांश को, और उसको वो क्या कहलाते हैं, प्रत्यय। जैसे दुकान प्लस दार, यहाँ पे दार आया है और दार हमने बाद में लिखा है, लेकिन उपसर्ग में हम पहले लिखते थे। उप प्लस चार उपचार।
बिल्कुल, लेकिन यहाँ पे दुकान प्लस दार दार बाद में आया है। ये वो शब्दांश है जिसने इस शब्द के साथ मिलकर इस शब्द में एक बिल्कुल डिफरेंस ला दिया है, एक विशेषता ला दी है। दूध प्लस वाला, दूध वाला। खेल प्लस आड़ी, खिलाड़ी। यहाँ पे हम खेल नहीं लिखेंगे, क्योंकि खिलाड़ी शब्द खेल से संबंधित है, इसका मूल शब्द खेल होगा। ऐसे शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में जुड़कर, जो किसी शब्द के अंत में जुड़कर, दुकान प्लस दार, द्वार बाद में लगा है, अंत में जुड़ा है, उस शब्द के अर्थ में परिवर्तन या विशेषता उत्पन्न कर देते हैं, वे प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे अगर ये खिलाड़ी है तो ये खेल शब्द के साथ मिला है, खेल का अर्थ अलग है, खेल के साथ आड़ी जल लग गया तो ये खिलाड़ी बन गया। अब ये जो प्रत्यय हैं, जैसे हमने उपसर्ग किए थे पाँच तरह के हैं, तो जो प्रत्यय हैं ये मुख्य रूप से दो तरह के हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। पहले हम कृत प्रत्यय देखते हैं। अब कृत कृत धातु को कहते हैं। धातु जो किसी भी शब्द में जिस मूल शब्द से वो धातु बनी होती है। जैसे एक शब्द देखो, पढ़ना। पढ़ना का धातु क्या है? पढ़, क्योंकि ये पढ़ शब्द से बना है। खेलना, खेलना में क्या है? खेल। लड़ना, लड़, तो ये लड़ धातु है। और इसी में जब हम किसी मूल शब्द, इस मूल शब्द में जब हम किसी प्रत्यय को जोड़ते हैं तो ये कृत प्रत्यय कहलाते हैं। ऐसे शब्दांश जो क्रिया धातु के साथ लगकर संज्ञा और विशेषण शब्दों का निर्माण करते हैं, उन्हें कृत प्रत्यय कहते हैं। अब ये देखो, एग्जाम्पल से समझो। मिलावट एक शब्द है। जब हम मिलावट शब्द को देखते हैं तो इसमें हमें यहाँ पे जो ये वट लग रहा है कि ये वट जो है ये प्रत्यय है, लेकिन ये वट नहीं है, मिल प्लस आवट, मिलावट, अकेला वट नहीं है, याद रखना है मिलावट। सिमिलरली चाल प्लस आक, चालाक, इसमें धातु क्या है? कृत धातु, धातु रूप कौन सा है? चाल। सेठानी, सेठ, क्योंकि सेठानी शब्द इसमें मूल शब्द सेठ है, तो सेठ के साथ आनी जुड़ गया और ये बन गया सेठानी।
अब ये जो कृत प्रत्यय हैं, इसके उदाहरण देखो। उदाहरण कुछ शब्द ऐसे हैं जो संज्ञा बनाते हैं, कुछ शब्द ऐसे हैं जो विशेषण बनाते हैं। कोई फ़र्क नहीं है इसमें। प्रत्यय सेम हो सकते हैं, लेकिन हमारे पास आंसर में जो ये आंसर शब्द बनकर हमारे सामने प्रस्तुत होगा, ये शब्द संज्ञा वाले होंगे। ये संज्ञा होंगे, चाहे भाववाचक हो, चाहे व्यक्तिवाचक हो, कोई भी संज्ञा हो सकती है। और विशेषण बनाने वाले कृत्य में ये शब्द कौन से होंगे? ये विशेषण शब्द होंगे। प्रत्यय है हमारे पास अंत। रट धातु है, रट धातु के साथ हम अंत प्रत्यय लगाएँगे, रट प्लस अंत, रटंत। गढ़ प्लस अंत, गढ़ंत। पढ़ प्लस अंत, पढ़ंत। अब लेखक शब्द है और पाठक है। लेखक शब्द में, लेखक में हमें पता है कि इसकी धातु क्या है, कृत लेख। लेख प्लस अक, लेखक। पाठ प्लस अक, पाठक। अगला प्रत्यय है अन। सह प्लस अन, सहन। गम प्लस अन, गमन। रचना, रचना में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? रच प्लस अना, रचना। सूच प्लस अना, सूचना। वेद प्लस अना, वेदना। वेदना हमारे मन का कोई दुख, वेदना है, मेरे मन की ये वेदना है, दुख है, उसको वेदना कहते हैं। नेक्स्ट है आ। आ में पूज प्लस आ पूजा, चिंत प्लस आ चिंता, मुक्त प्लस आ मुक्ता। आई लिख प्लस आई लिखाई, चढ़ प्लस आई चढ़ाई, सुन प्लस आई सुनाई। लगान, लग प्लस आन लगान। उठान, उठान में उठ धातु है, उठ शब्द है ना मेन, तो उठ प्लस आन उठान, उड़ प्लस आन उड़ान। आव, आव प्रत्यय से अगर हमें कोई शब्द बनाना है, कटाव, बहाव, फैलाव। चालाक, चाल प्लस आक, चालाक। तैराक, तैराक में तैर शब्द है तो तैर प्लस आक तैराक। सिमिलरली मिलावट, मिल प्लस आवट, दिखावट, दिख प्लस आवट, तो इसमें आवट प्रत्यय लगा है, थक प्लस आवट थकावट। घबराहट, गुर्राहट, चिल्लाहट, इसमें आहट प्रत्यय लगा है। नेक्स्ट है ई। जब हम ई प्रत्यय लगाएँगे या आ लगाते हैं तो हम यहाँ पे उसको मात्रा के रूप में दिखाते हैं। हम ई यहाँ लिखना नहीं है, हमें सिर्फ़ मात्रा लगा देनी है। बोल प्लस ई बोली, और मात्रा ही लगानी है, ई लिखना नहीं है। हंस प्लस ई हँसी।
अब जो शब्द हमारे पास बनकर आएँगे, वो विशेषण होंगे। ईला, ई बड़ी है तो हमें बड़ी मात्रा ही लगानी है। रसीला, चमकीला, जहरीला, रस प्लस ईला, रसीला, चमक प्लस ईला, चमकीला, जहर प्लस ईला, जहरीला। देखो, इसको एक बार समझो। हमारे पास वर्ड है ईला, रसीला। रसीला वर्ड हमारे पास आया है। इसमें कौन सा धातु कौन सी है? रस। रस आ गई। प्लस ई, बड़ी ई। बड़ी ई है तो हमने मात्रा भी बड़ी ही लगानी है। याद रखना है इसको, जो प्रत्यय में, जैसा प्रत्यय में जो मात्रा लगी है, हमने वही लगानी है। हमने बिल्कुल ऐसे ही लिख लेना है। रस बिल्कुल ऐसे ही आ गया। अब प्लस के बाद क्या है? ई, इसको हमने मात्रा के रूप में लिख लेना है। रसी और लास्ट वाला वर्ड बिल्कुल वैसा ही आ जाएगा, रसीला। समझ आ गया होगा ये? बिल्कुल ऐसे ही आऊ, चलाऊ, टिकाऊ, टिक प्लस आऊ। आकू, ये भी एक प्रत्यय है, लड़ प्लस आकू, उड़ प्लस आकू। ईयल ईयल देखो ई छोटी है ना यहाँ पे तो हमें यहाँ पे हर जगह ई छोटी ही लगानी है। मरियल, सड़ियल। घटिया, अगेन ई छोटी है, घटिया, बढ़िया, घट प्लस इया, बड़ प्लस इया। कृपालु, दयालु, कृप प्लस आलू, छोटी मात्रा। दयालु, दया या दय प्लस आलू, आ नहीं लगाएँगे हम, दय प्लस आलू। दयनीय, इसमें दया शब्द है तो दया ही इसका कृत प्रत्यय होता है। एरा, छोटा ए, लूट प्लस एरा लुटेरा, मम प्लस एरा ममेरा। गवैया, गव गव गा, गवैया मतलब कोई गाना गा रहा है तो गा प्लस अय्या गई, गवैया। चढ़ प्लस अय्या चढ़ैया।
क्रोध प्लस ई क्रोधी, शहर प्लस ई शहरी। तो ये दोनों प्रत्यय एक पेज है आपकी बुक का जो आपने पीटी टू में करना है। प्रत्यय सिर्फ़ कृत प्रत्यय का सिर्फ़ यही पार्ट आएगा पीटी टू में। ये आपने ध्यान से एक बार आज पढ़ना है इसको बेटा, एक बार सारे टॉपिक्स को, एक टॉपिक को एक बार आपने पढ़ना है।